देखेंगे बी ब्लॉक मदुबन बापुधाम का ले आउट प्लान यहां पे जा रही है नॉर्धन पेरिफेरल रोड बीचो भी जा रही है बी ब्लॉक के वीडियो में कोई भी रेट बताना संभव नहीं है क्योंकि सेलर का प्लॉट का अपना प्राइस होता है रेट क्या है एप्रॉक्स क्या है अंदाजा क्या है बजट होगा जबी तो लेने आएंगे आपको अगर कोई चीज़ लेनी है तो आपको खुदी एक्स्प्लोर करनी होगी यह देखिए यहां पर बी ब्लॉक में ये एक पार्क है अभी यहां पर एक नंबर प्लॉट यहां पर है उसके अब यहां पर एक पार्क है और जूकी नंबरिंग है नाइंटी सैवें से लेके 110 तक फिर यहां पर एक पारक है फिर यह बड़ा पार्क है पार्क के लेकिन यहां पर क्योंकि हमें peripheral road से यह मेरट रोड से गाड़िया सीधी यहां से आएंगी और उसके बाद में यहां कट मिल रहा है और यह सारा commercial है तो यह वाले अभी आपको शायद यहां पर जाड़ियां वाड़ियां दिखें लेकिन बहुत बढ़िया प्लॉट है यहां पर क्योंकि connectivity सीधे पेरिफेरल रोड से है और पास में देखिए कन्विन्ट शॉपिंग सेंटर है वी ब्लॉक में एक तरीकते यह ध्यान रखा गया है कि किसी का बजट कम है तो छोटे साइस का प्लॉट ले सकता अब यह 40 स्क्वाइर मीटर के प्लॉट है इस पार्क के पास में सामने ग्रीन यह पढ़ जाएगा जब सवके बहुत अच्छे से बन जाएगी तब थोड 될 नहीं रहेगा लेना अब 40 स्क्वाइर मीटर के प्लॉट के पास में में मीटर के प्लॉट के पास में यह शापिंगी सेंटर अभी यहाँ पर खेती हो रही है कि मौके पर आप आएंगे तो खेत सामने रैपिड रेल जा रही है तो बहुत सारे वीडियो हैं समझने के लिए आपके यह कॉमर्शल का साइज देखिए इसा भी ब्लॉक है कि यह गाजेबाद विकास प्राधिकरन अम्रत वन वाटी का जहां पर पार्क बनें बहुत सुंदर बनें यह देखिए यही डवलप्मेंट है कि गाड़ियां चल रही है बोल चक्कर पर और मेरट रोड पर सभी को जाना है मेरट रोड तो इस देखिए सड़क पर कितना ट्रैफिक रहता है अभी तो कम है लेकिन सारी गाड़ियां अभी इसी से मूव कर रही है यहां पर बनेगी ग्रूप हाउसिंग यह है सारा ए ब्लॉक खाली पड़ाया भी सारा देखिए आज के टाइम में प्लॉट लेना इंपोर्टन है जरूरी नहीं है कि आप मधुबन बापु धाम में लें आप कहीं भी लें जहां भी आपको ठीक लगे वेव सिटी में लें कि यहां मने एक्सप्रेस लें लें डिली लें कहीं भी लें लेकिन आप यूग तो फिर अभी मिल जाएगी पर क्तां बढ़ते चले जाते हैं हम तो चाहते हैं कि कॉरा कि कम होंगे तभी परचेज होगी है सभी चाहते हैं कि एपंवे जादा नहाँ लेकिन देखिए सैलर भी अपना रुपिया लगाया होता है तो वो अपने हिसाब से सेल करना चाहता है